सीमली, सीमली means something according to, custom, suitable और acceptable मतलब ऐसा कुछ जो suitable हो, proper हो, appropriate हो, acceptable हो तो उसे ही कहते हैं सीमली इसे आप example समझो अच्छे सक्किलिए हो जागा जैसे सीमली behavior मतलब ऐसा behavior जो उस situation के हिसाब से proper हो, decent हो, appropriate हो तो वो होगा सीमली जैसे suppose आप school में हो और आपको पता चला कि आपके principal आने वाले हैं तो आपको seemingly behave करना पड़ेगा seemingly behave बोले तो आप जब आपको teacher या principal आएंगे तो आपको अच्छे से खड़े होके आपको wish करना पड़ेगा good morning sir, good afternoon sir आप उस टाइम बैठे नहीं रह सकते हो आप principal आ रहे हैं भाई तो ठिक से तो proper आपको behave करना ही पड़ेगा ना तो वो जो situation के हिसाब साब आप जो properly behave करोगे जो सब के लिए acceptable है आप जो properly behave करोगे वो होगा seemingly so seemingly means proper or appropriate for the situation और कहें से socially suitable और acceptable हिंदी में से कहेंगे उची तुरूप से ज्ची तुरूप से हो और ले याद के लिए आप इसको कोuted सीमे से जो ड्रेस है, यह जो जो पॉपर ड्रेस है, मतलब जो पार्टी में जा री तो उस पार्टी के लिए उस पार्टी केलिए यह जूपर ड्रेस हा, suitable dresses, सब उसे accept करेंगे कि हाँ, यह dress, उस situation के हिसाब सब सही है अगर suppose करो, यही यह dress पहन के, यह dress है यह dress पहन के, यह किसी के funeral में जाती, funeral में जाती तो यह क्या proper था? नहीं ना, उस time तो आपको white कपड़े पहना पढ़ेगा या और भी कोई साधा कपड़ा पहना पढ़ेगा, अब उस time आप यह एतने अच्छे कपड़े ड्रेस पहन के जाओगे तो वो funeral कभाई situation आप वहाँ पे एतने अच्छे ड्रेस पहन के नहीं ना जा सकते हो, तो वही बात है तो अगर जो proper हो, मतलब यह पार्टी के लिए तो प्रोपर है बड़ यह प्रोपर नहीं तो जो से हिसाब से प्रोपर होगा वह होगा सीमली, तो इसको करेट सीमा से सीमा आँटी ड्रेस्टर सीमा सीमली यह प्रेस है, for example सीमली बिहेवर, मतलब आप जैसे मैंने लिया था इसके रिलेटेट वर्ड्स है, सीमली नहीं यह एक नावन है सीमली के antonyms, synonyms है congruous, suitable, correct, decent, proper इसके antonyms है, inappropriate, unseemly, improper, incorrect So guys, that's it for now. Do watch all the videos of all the vocabulary to make your English vocabulary better. And do subscribe to our channel and stay updated to all related relations. See you guys in my next videos. Till then, bye-bye. Take care.